कांग्रेस के एक सांसद के बयान से पूरे देश में भारी बवाल मच गया है। दरअसल कांग्रेस सांसद dk suresh ने उत्तर और दक्षिण भारत को लेकर बड़ा बयान दे दिया है, जिससे विवाद छिड़ गया है। कर्नाटक के डिप्टी सी एम डीके शिवकुमार के भाई dk suresh ने आरोप लगाया है कि कर्नाटक को केंद्र सरकार पर्याप्त पैसा नहीं दे रही है, इसी वजह से उसके पास दक्षिण भारत को लेकर अलग राज्य की मांग करने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं बचा है। dk suresh के इस बयान के बाद बीजेपी ने जमकर हमला बोला है, साथ ही कांग्रेस पर फूट डालो और राज करो का आरोप लगाया है। दरअसल अंतरिम बजट पर बेंगलुरु से कांग्रेस सांसद dk suresh ने कहा कि यह चुनावी बजट है, अंतरिम बजट में सिर्फ नाम बदले गए हैं। केंद्र सही तरीके से दक्षिण भारतीय राज्यों को जीएसटी और प्रत्यक्ष टैक्स के हिस्से का अधिकार नहीं दे रही है। दरअसल दक्षिण भारतीय राज्यों को अन्याय का सामना करना पड़ रहा है। दक्षिणी राज्यों का पैसा उत्तर भारतीय राज्यों को दिया जा रहा है। अगर ऐसा ही चलता रहा तो हम एक अलग देश की मांग करने के लिए मजबूर होंगे। केंद्र को हमसे चार लाख करोड़ रुपए से ज़्यादा प्राप्त हो रहे हैं और बदले में हमें जो मिल रहा है वो नगण्य है, मतलब कुछ भी नहीं है। हमें इस पर सवाल उठाना होगा। अगर इसे ठीक नहीं किया गया तो सभी दक्षिणी राज्यों को एक अलग राष्ट्र की मांग के लिए अपनी आवाज़ उठानी होगी। वहीं dk suresh के इस बयान पर बीजेपी सांसद तेजस्वी सूर्या ने निशाना साधा है। सूर्या ने कहा है कि कांग्रेस का इतिहास फूट डालो और राज करो का रहा है। उसी तरह dk suresh भी उत्तर और दक्षिणी भारत के दरमियान विभाजन चाहते हैं। एक्स पर तेजस्वी सूर्या ने लिखा कि एक ओर उनके नेता राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के साथ देश को एकजुट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ हमारे पास एक सांसद है जो देश को तोड़ने पर आमादा है। कन्नड़वासी ऐसा कभी नहीं होने देंगे, हम उन्हें लोकसभा चुनाव में करारा जवाब देंगे। वहीं राज्यसभा में केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने dk suresh के इस बयान का जिक्र करते हुए कहा कि कांग्रेस को इस बयान पर माफी मांगनी चाहिए। वहीं कांग्रेस ने dk suresh के बयान से किनारा कर लिया है। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने कहा है कि अगर कोई भी देश को तोड़ने की बात करे तो हम उसका समर्थन नहीं करते हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो। सुरेश के भाई और कर्नाटक के उप मुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने कहा है कि सुरेश ने केवल आम जनता की धारणा के बारे में बात की है। वहीं सुरेश के इस बयान पर कर्नाटक के सीएम सिद्धारमैया ने कहा है कि दक्षिण भारत के लिए अलग राष्ट्रीयता की मांग नहीं की जा सकती, देश की संप्रभुता बनी रहनी चाहिए। फिलहाल ये मामला तूल पकड़ता जा रहा है। कांग्रेस ने dk suresh के बयान से खुद का पल्ला झाड़ लिया है।